Hello friends, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में हम करेंगे class 11th grammar का जो टॉपिक है कंपाउंड सेंटेंस और मॉडर्न इंग्लिश में जिन्हें बोलते हैं डबल सेंटेंस। तो कंपाउंड सेंटेंस या डबल सेंटेंस होते क्या हैं पहले वो देखते हैं। जिस तरह साइंस में दो एलिमेंट्स मिलके कंपाउंड बनाते हैं, इसी तरह आप यहाँ पे सोच सकते हैं दो सिंपल सेंटेंस को जब हम जोड़ देते हैं तो वो कंपाउंड सेंटेंस बन जाता है। जो दो सिंपल सेंटेंस होते हैं वो एक दूसरे पर डिपेंड नहीं करते, वो आपस में इंडिपेंडेंट होते हैं। यानी अगर हम उन्हें ना भी जोड़ें तो उनका एक अपना फुल मीनिंग निकलेगा। किस चीज़ का हम यूज़ करके उनको आपस में जोड़ते हैं? कोऑर्डिनेट कंजक्शन का। अब कोऑर्डिनेट कंजक्शन कौन-कौन सी होती हैं, चलिए वो देखते हैं। पहले कंपाउंड सेंटेंस की डेफिनेशन और जो मेन कोऑर्डिनेट कंजक्शन है वो देखते हैं। देखिए तो कंपाउंड सेंटेंस किसे बोलते हैं? कंपाउंड सेंटेंस दो या दो से अधिक वाक्य को जोड़ने पर बनाया जाता है। जोड़ने के बाद जब हम इन्हें जोड़ देते हैं, ये जो वाक्य होते हैं ये क्लोज उपवाक्य कहलाते हैं। ये क्लोज स्वतंत्र होते हैं यानी इंडिपेंडेंट होते हैं, अर्थात अपने अर्थ के लिए एक दूसरे पर ये निर्भर नहीं करते। दोनों का अपना अपना एक फुल सेंस होती है तो एक दूसरे पर डिपेंड नहीं करते तथा कोऑर्डिनेट कंजक्शन के द्वारा जोड़े जाते हैं। अब जो मुख्य है यानी मेन कोऑर्डिनेट कंजक्शन है वो ये सब हैं, एंड, और, सो इसलिए, देयरफॉर इसलिए, बट किंतु, स्टिल फिर भी, येट फिर भी, ऐसे ये सब यहाँ पे मेन कोऑर्डिनेट कंजक्शन है। इन्हीं का यूज़ करके हम दो वाक्यों को आपस में जोड़ते हैं और कंपाउंड सेंटेंस बनाते हैं। ऑन द अदर हैंड जो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होते हैं उनमें एक वाक्य दूसरे वाक्य पर निर्भर करता है, यानी वो एक दूसरे पर डिपेंड होते हैं। लेकिन यहाँ पर दोनों सेंटेंस जो हम जोड़ते हैं वो सिंपल होते हैं और एक दूसरे पर डिपेंड नहीं करते। एग्जाम्पल के लिए दो सेंटेंस लिए हैं मैंने, जैसे मोहन यहाँ आया था, ये एक आप अपने आप में एक सिंपल सेंटेंस है और दूसरा सेंटेंस है वह चला गया। तो ये दोनों सेंटेंस क्या है, एक दूसरे पर डिपेंड नहीं है, दोनों की एक फुल मीनिंग निकल रहा है। मोहन, मोहन यहाँ आया था, ये भी एक सेंटेंस कंप्लीट है और ये भी एक कंप्लीट सेंटेंस है, वह चला गया। तो मोहन यहाँ आया था, मोहन केम हियर, इसकी बन जाएगी वह चला गया, ही वेंट अवे, इसकी इंग्लिश ये बन जाएगी। लेकिन जब इसे हम कंपाउंड सेंटेंस में बनाएंगे तो हम लिखेंगे मोहन यहाँ आया था किंतु वह चला गया, तब इसकी इंग्लिश क्या होगी, Mohan came here but he went away. तो ये कंपाउंड सेंटेंस बन जाएगा, कंपाउंड सेंटेंस बनेगा। तो यहाँ पर ये कंपाउंड सेंटेंस है, मोहन केम हियर, किंतु के लिए यहाँ पर आ गया है बट ही वेंट अवे, वह चला गया। नेक्स्ट सेंटेंस है जल्दी जाओ अन्यथा पिताजी अप्रसन्न होंगे। इसे हम कैसे बनाएंगे, गो सून, जल्दी जाओ, अन्यथा के लिए हम लगाएंगे अदरवाइज, पिताजी अप्रसन्न होंगे, फादर विल बी एंग्री या सैड, आप कुछ भी लिख सकते हैं। गो सून, अन्यथा के लिए हम यूज़ करेंगे अदरवाइज, Father will be angry. Angry means क्रोधित भी होता है, ए पर्सन के लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं। कक्षा अध्यापक ए पर्सन थे, फिर भी, ये एक कोऑर्डिनेट कंजक्शन है, फिर भी उन्होंने कुछ नहीं कहा। The class teacher was displeased लिख सकते हैं हम, या फिर सैड भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम डिस्प्लीज्ड ज़्यादा अच्छा लग रहा है यूज़ करना तो उसे यूज़ करेंगे। फिर भी के लिए हम यूज़ करेंगे still he said nothing. Next है, मैं अंग्रेजी में कमज़ोर हूँ और तुम भी। यहाँ पर बोला गया है मैं अंग्रेजी में कमज़ोर हूँ और मेरी ही तरह तुम भी कमज़ोर हो। यहाँ पर इसकी, इसका जो सेंस है वो ऐसे निकल रहा है, तो हम यहाँ पर और तुम भी, इसके लिए हम यूज़ कर देंगे as well as you. I मैं, एज वेल एज you तुम्हारी की तरह ही, एम वीक कमज़ोर हूँ इन इंग्लिश। नेक्स्ट है, वह हरिद्वार गया और बहुत से मंदिर देखे। He went to Haridwar. और के लिए यहाँ पर सिंपल कोऑर्डिनेट कंजक्शन जो सबसे सिंपल है एंड, बहुत से मंदिर देखे, एंड सा मैनी टेम्पल्स। हमारी दुर्घटना हुई किंतु चोट नहीं लगी। We meet an accident, हमारी दुर्घटना हुई की बन जाएगी वी मीट एन एक्सीडेंट, किंतु के लिए आ जाएगा but we were not hurt, चोट नहीं लगी के लिए आ जाएगा वी वर नॉट हर्ट। तुम कठिन परिश्रम करो अन्यथा फेल हो जाओ। वर्क हार्ड, कठिन परिश्रम करो, अन्यथा के लिए आएगा अदरवाइज, फेल हो जाओगे, यू विल बी फेल. परिश्रम करो अन्यथा तुम फेल हो जाओगे। नेक्स्ट है, वह गरीब है फिर भी ईमानदार है। ही इज़ पुअर, वह गरीब है फिर भी ईमानदार है, स्टिल ही इज़ ऑनेस्ट. हमें कोऑर्डिनेट कंजक्शन कौन सी यूज़ करनी है वो सेंटेंस की सेंस देख के हमें पता लग जाएगा। यह न तो आवश्यक है और न उपयोगी, ये बनेगी it is neither essential nor useful. न तो आवश्यक है न उपयोगी, it is नीदर आवश्यक को कहते हैं इसेंशियल, नेसेसरी भी यूज़ कर सकते हैं, और न ही उपयोगी नोर यूज़फुल। जहाँ नीदर आता है वहाँ पर नोर का यूज़ करते हैं नहीं के लिए। न तो तुम पढ़ते हो न मुझे पढ़ने देते हो। नीदर यू रीड, न तो तुम पढ़ते हो और न ही मुझे पढ़ने देते के लिए बनेगी nor you let me read. Neither you read, न तो तुम पढ़ते हो, नोर न ही यू लेट मी रीड, न ही मुझे पढ़ने देते हो। टेन कंपाउंड सेंटेंस जिन्हें डबल सेंटेंस भी बोलते हैं वो हमने बना लिए हैं। कुछ सेंटेंस मैं आपको खुद से बनाने के लिए देती हूँ, आप चाहें तो इसकी डेफिनेशन और जो मेन कोऑर्डिनेट कंजक्शन है उनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये तीन सेंटेंस आप खुद से बनाएंगे और कमेंट कर देना मुझे, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी आपको। ये मेन कोऑर्डिनेट कंजक्शन है जो, जो हम इन्हें बनाते हुए यूज़ लेते हैं। यहाँ पर इसलिए और, और वह केवल समझदार ही नहीं बल्कि मेहनती भी है। तो ये सेंटेंस आप कमेंट कर देना मुझे, इनके आंसर क्या होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।